हम गरीब लोग पीस रहे वो सफ़ेद कुर्ता और सफ़ेद कपड़े पहन के आज़ादी का देश में मना रहे और हम मंडी में चाय बिक रहे।
नहीं यहाँ गरीबों का फायदा होता तो ये यहाँ ऐसा भिखमंगे सामान खड़े नहीं रहते। एक रुपए के लिए सुबह से शाम तक के बैठता हूँ, पाँच सौ रुपये नहीं कमाता मैं। हाँ दिया किसका रोजगार दिया? यहाँ है क्या कोई एक हाथ रोजगार वाला इतने में बताओ बरा। ये पूरे हाल मजूरी वाले हैं। नहीं यहाँ पंद्रह लाख की बात कर रहा है और वो बड़े बड़े ऐसा पोस्टर दिला रहा है बैनरों में, पर कुछ भी पैसा नहीं आया। अगर कोई बोल दिया अगर यहाँ हमारे इसमें अगर किसी को पैसा आया।
आज़ादी इंसानों को इंसानों की ज़िंदगी जीने की आज़ादी मिली है, बाबा साहब की पुण्याई से मिली है। यानी छः हज़ार चार सौ जाति की जितनी भी महिलाएं हैं वो आज़ादी मिली है बाबा साहब की वजह से। यानी मंदिर मस्जिद जाने से अच्छा है कि आज के दिन संविधान का पूरा पूरा लाभ लो और पूरी संविधान की किताबें पढ़ना चाहिए। जैसे बाइबल रखते हैं, कुरान रखते हैं, रामायण रखते हैं, यीशु मसीह का जो भी अपना धर्म रखती धर्म किताब रखते हैं, वैसा संविधान की किताब रखना चाहिए। हर जाति के व्यक्ति ने जैसा बच्चा पैदा होता है तो जैसे बच्चे पैदा होते हैं तो उसको पढ़ाते ना कि अल्लाह अकबर, रामायण पढ़ाते हैं, यीशु मसीह में जाने बताते हैं। तो संविधान की किताब पढ़ा बताना चाहिए कि बेटा ये संविधान की किताब से तेरा आगे भविष्य रहेगा। ये भविष्य।
दुकान लगा रहे
शासन प्रशासन से तो बहुत सारी तकलीफें हो रही है। यहाँ से दुकान हटाओ, लगाओ मत, ये मत करो। मार्केट की जगह में दुकान ही लगाएंगे तो सर कहाँ लगाएंगे?
जिसे डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। ये बात आपने कई बार सुनी होगी और आज के दिन ये जो आवाज़ है और ये जो नारा है ये पूरे भारत में गूंज रहा है। साथियों, तारीख बता दें आज की 26 जनवरी गणतंत्र दिवस पूरा भारत मना रहा है और इस गणतांत्रिक भारत को चौहत्तर वर्ष हो चुके हैं। आज हम समीक्षा करेंगे, बातचीत करेंगे आज देश के तमाम लोगों से किस प्रकार वो आज के भारतीय संविधान के चौहत्तर वर्ष होने के बावजूद भी क्या उनकी मनस्थिति है, क्या वो सोच रखते हैं। इस देश के अंदर में भारतीय संविधान के लागू होने के पहले एक संविधान था और आज इस देश के अंदर में बाबा साहब ने जो दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन इस अथक परिश्रम करके, त्याग तपस्या बलिदान करके, जो ये मेहनत मेहनत से जो इतना बड़ा ताकतवर और बलशाली जो संविधान लिखा पूरे भारत और पूरे दुनिया के अंदर में, ऐसा संविधान आपको कहीं नहीं मिलेगा। ऐसा संविधान हमारे देश का है और इस ताकतवर संविधान होने के बावजूद किस प्रकार भारत के तमाम जनता की स्थिति है, क्या वो सोच रखते, क्या उनकी ज़िंदगी में भारतीय संविधान आने के बाद में परिवर्तन हुआ या नहीं हुआ, किस प्रकार उनकी जीवन का जीवन का जीने का तरीका, इसमें किसी प्रकार का परिवर्तन या नहीं हुआ, इस पूरी बातचीत को आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं। इस देश के अंदर में हम अभी इस वक्त खड़े हैं गोंदिया के प्रशासकीय इमारत में और इस आसपास के परिसर में बाबा साहब के आप मेरे पीछे तस्वीर देख पाएंगे और इसी के साथ साथ में हम यहाँ पर बाबा साहब का पुतला भी है बाबा साहब की प्रतिमा भी यहाँ पर रखी है। प्रतिमा के आसपास का जो परिसर है, तमाम लोग लगातार बाबा साहब को नमन कर रहे, वंदन कर रहे हैं। उनका मानना यह है कि अगर बाबा साहब न होते तो डॉक्टर अंबेडकर के बिना इस देश का संविधान लिखना नामुमकिन जैसा था। अगर बाबा साहब जैसा व्यक्ति इस देश का संविधान नहीं लिखता तो क्या प्र, किस प्रकार का इस देश का संविधान होता, ये भी बड़ा गंभीर सवाल बना हुआ है। इसलिए बाबा साहब की इस ताकतवर संविधान को किस प्रकार की जानकारी रखता है एक आम जनता, आम लोग, और किस प्रकार सोच रखते हैं इस देश के अंदर में आज जो गणतंत्र दिवस मनाया जा रहा है इसको लेकर, ये तमाम चीजों को लेकर हम बातचीत करने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक के जरूर बने रहेगा और आप क्या राय रखते हैं, आपकी राय कमेंट बॉक्स में आखिरी में इस वीडियो में जरूर बताइएगा। साथियों, इस वक्त हम लोग गोंदिया के मार्केट परिसर में हैं। इस मार्केट परिसर के अंदर में तमाम जो लोग जो रोजमर्रा की जिंदगी जी रहे हैं और इसी के साथ साथ किस प्रकार वो अपनी जिंदगी को गुजर बसर कर रहे हैं, हम पूछेंगे, जानेंगे कि आज भारतीय संविधान को चौहत्तर वर्ष हो चुके हैं, संविधान लागू होने के बाद में किस प्रकार उनकी जिंदगी में क्या परिवर्तन आया या नहीं आया, क्या मानते हैं सही मायने में वो कि इस देश के अंदर में जो संविधान है उससे कुछ फायदा उनकी जिंदगी में हो रहा है या नहीं हो रहा है। बहुत सारे हमारे यहाँ मार्केट में लगना भी शुरू हो चुका है। अभी तकरीबन साढ़े नौ बजे का समय हो चुका है और लोग अपनी दुकानें खोल रहे हैं। यहाँ पर हमारे एक साथी है, इनसे जानेंगे, पूछेंगे कि आज क्या तारीख है आज की।
आज की 26 तारीख है, 26 जनवरी।
आज गणतंत्र दिवस मना रहे हैं लोग, क्या लगता है आपको कि क्या परिवर्तन आया है भारतीय संविधान के बाद में, या आपको क्या मिला है संविधान से?
संविधान तो अपने को मिला है, अपनी अभी संस्कृति भी अच्छी है।
जी। किसने लिखा संविधान?
बाबा साहेब आम्बेडकर।
जी, मुझे बताइए कि बाबा साहब ने जो संविधान लिखा इसके अंदर में आ, किस कैटेगरी से आते हैं आप पहले बताइए।
मैं ओबीसी।
ओबीसी। तो बाबा साहब ने तमाम इस देश के अंदर में जो लोग रहे उनके लिए, चाहे वो एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, किसी भी जाति धर्म के लोग, सभी के लिए जो संविधान बनाया है, इससे में आपको क्या लगता है कि आपको क्या फायदा हुआ है?
ये संविधान सभी के लिए है, सभी के लिए, सभी के लिए समानता का अधिकार है। ये संविधान सभी के लिए है।
जी। कब से दुकान चला रहे हैं आप और किस चीज़ की दुकान है आपकी?
सब्जी की दुकान है मेरी। हाँ।
और कितना कमा लेते हैं रोज में?
रोज के पाँच सौ हज़ार रुपये कमा लेता हूँ।
क्या लगता है इस महंगाई के दौर में कितना मुश्किल हो रहा है?
इस महंगाई के दौर में तो सर कुछ भी मुश्किल नहीं है। इस महंगाई में कुछ भी नहीं है, मुश्किल नहीं है ज़िंदगी जीना।
मुश्किल है कि नहीं है?
मुश्किल है ज़िंदगी जीना।
बहुत मुश्किल है। अच्छा, तो कैसा आपको क्या लगता है, कभी कभी गुजारा हो पाता है, नहीं हो पाता, क्या समस्या आती है?
कभी गुजारा होता है, कभी नहीं होता। मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। मार्केट चलेगा तो गुजारा होएगा, माल बिकेगा, नहीं तो नहीं बिकेगा। इस टाइप।
और फिर शासन प्रशासन से तो तकलीफ है, यहाँ पर आप दुकान लगा रहे हैं।
शासन प्रशासन से तो बहुत सारी तकलीफें हो रही है। यहाँ से दुकान हटाओ, लगाओ मत, ये मत करो। मार्केट की जगह में दुकान ही लगाएंगे तो सर कहाँ लगाएंगे?
जी, क्या फिर आपको कैसे, आप फिर रोज के जिंदगी जीने के लिए क्या तकलीफें आ रही फिर?
तकलीफें तो बहुत सारी आ रही है, दुकान नहीं लगाने दे रहे ऐसा इस टाइप से।
कितने लोग हैं आपके परिवार में?
मेरे घर में चार लोग हैं।
उसमें से आप आप कमाने वाले?
हाँ मैं एक ही कमाने वाला हूँ तीन लोग घर पे रहते हैं।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भारत का संविधान लागू हुए चौहत्तर वर्ष हो चुके हैं। हमारे साथी ने भी यहाँ पर खास तौर पर बताया है किस प्रकार महंगाई के चलते लगातार उनको समस्याओं का समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। मार्केट परिसर में है, शासन प्रशासन के माध्यम से दुकानें लगाने नहीं दी जा रही है और काफी सारे लोग यहाँ पर है, सबसे बातचीत करेंगे। परिसर के अंदर में हम लोग आ चुके हैं, काफी सारे दुकानें आप मेरे आसपास में देख रहे हैं और हम लोग जानने की ये कोशिश कर रहे हैं कि आज गणतंत्र दिवस पूरा भारत तो मना रहा है और जो संविधान को लागू हुए चौहत्तर साल तो हो चुके हैं, लेकिन ऐसे में तमाम जो रोजमर्रा की जिंदगी जीने वाले लोग हैं, इनकी जिंदगी में क्या परिवर्तन हुआ है या नहीं हुआ है, क्या वो सोच रखते हैं कि जिस संविधान के बदौलत आज हम जो जिंदगी जी रहे हैं इससे क्या उनको फायदा हुआ है। तो आज का 26 जनवरी है, क्या नाम है आपका?
ईश्वर ईश्वरदास बोरकर।
आ, कब से दुकान लगा रहे हैं आप ये?
ये समझ जाओ कि कोरोना के बंद थी ना उसके बाद से चालू हुई।
कितने वर्ष हो चुके हैं काम कर?
अरे ये आप एक आध साल समझ जाना।
अभी ये मेरे को ये बताइए कि संविधान भारत में है, क्या लगता है भारत में संविधान पूरी तरीके से लागू है या फिर आपको क्या फायदा हुआ ऐसा लगता है संविधान से?
अभी कोरोना से क्या फ़ायदा हो रहा है तो सब तो घाटे जा रहा है ना काम।
कितनी महंगाई है देश में
हाँ ये तो अभी दो ढाई रुपए किलो टमाटर जा रहे हैं।
और महंगाई से तकलीफ हो रही नहीं हो रही?
हाँ, वो तो बात का मीटर बाबा।
तो अब मेरे को बताइए कि अगर देश में महंगाई अगर इसी तरीके से रहेगी तो क्या रोज कमाने खाने वाले लोग लोग जो रोज कमाने वाले हैं उनको किस प्रकार समस्या का सामना करना पड़ेगा?
वो तो बताओ क्या अभी सब पोजीशन डाउन है। वह बेभाव चल रहा है काम। बेरोजगार है बिल्कुल।
कौन बेरोजगार है?
सब्जी भाजी का डाउन है ना काम।
लोग नहीं आ रहे दुकानों पे,
हाँ, अब बेचारे एका दुक्का आते हैं।
कितनी कमाई हो जाती दिन भर में?
हाँ कमाई क्या सौ पचास।
जी, तो यहाँ पर यहाँ पर हमारे और एक साथी है, बताएंगे क्या, क्या किस चीज़ की दुकान है आप?
यही है सब्जी भाजी।
अच्छा, क्या बत, क्या बताया अभी आप?
ये दो रुपए तीन रुपए किलो में कोई बचत नहीं है। दिन भर बिगारी करो हमारी और घर जाओ वही वाला काम है।
क्या बताया? आज गणतंत्र दिवस मना रहा है देश, आपको क्या फायदा हुआ भारत के संविधान से?
अब ये फ़ायदा तो वही है ना, अपने को माल बेचना दुकान आना रोज खाओ।
रोज कमाओ रोज का, क्या महंगाई से समस्या है, क्या तकलीफ है महंगाई से?
तकलीफ क्या है जगह जगह बाड़ा खुल गई बाजार डाउन है उठाओ कुछ भी नहीं है माल में।
और यहाँ पर हमारे अंकल है, चाय बेच रहे हैं, क्या काम है? यही काम कर रहे हैं रोज?
यही काम कर रहे हैं रोज।
कितने सालों से कर रहे हैं?
अभी दो साल हो गए।
अच्छा, क्या समस्या आ रही है आपको, किस तरीके से महंगाई,
समस्या म्हणजे महंगाई बहुत बढ़ गई है और धंधा पानी हो रहा नहीं है, हमारी रोजी रोटी नहीं निकल रही है। मिनिमम हमको तीन सौ रुपये रोज होना,
कितना मिल रहा है अभी, कितना हो पा रहा है?
अभी एक सौ सत्तर रुपये दे रहा है हमको मालक।
अच्छा,
हम दिन भर इधर पाव के काड़ा करके घूमते हैं और इधर लंग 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 अभी से लेके तो रात के नौ बजे तक हम घूमते हैं। फिर भी हमको पौने दो सौ रुपये रोजी देता है और यहाँ पे धंधापन नहीं होता, जिस दिन कभी कभी मार्केट में हो जाता है, लोगों के किसानों के पास पैसा नहीं है। ये अभी आधे भाव में सब्जी भाजी वाले वो अपना भी धंधा नहीं कर सकते हमारे पास के पाँच रुपए के लिए चाय के लिए वो ये ये है, सोचते हैं, धंधा बरोबर नहीं होता। अभी देखो सुबह से निकला, अभी आधा घंटा हो गया, सिर्फ दस रुपए की चाय बिकाऊ।
कितना धंधा हो जाता है दिन भर में?
दिन भर में क्या हो जाता है, दो ढाई सौ तीन सौ रुपये का धंधा हो जाता है।
अभी घर में आप कमाने वाले कितने लोग हैं? आप हैं और और बाकी लोग?
नहीं, मैं तो मैं बाहर से आया, मैं भंडारा से आया हूँ। ये गोंदिया डिस्ट्रिक्ट है, मैं भंडारा से इधर कमाने के लिए आया हूँ। ये चाय दुकान में मैं नौकर हूँ और वहाँ नौकरी करता हूँ और कहीं पर भी इधर उधर सो जाता हूँ, नहीं तो मालक के यहाँ सो जाता हूँ कभी वरांडे के अंदर।
परिवार में कितने लोग हैं?
परिवार में मेरे अभी तीन पांच लोग हैं, दो बच्चियों की शादी हो गई है, एक बेटा है और घरवाली है, वो घर में रहते हैं, उनको पैसे भेजना पड़ता है महीने के।
भारत में संविधान लागू हो चुका है, चौहत्तर साल हो चुके हैं और इसमें
हाँ, चौहत्तर नहीं छिहत्तर हो गया, पचहत्तर पूरे हो गए।
संविधान लागू हुए हैं, है ना?
हाँ,
मेरे को बताइए, क्या आपको लगता है कि भारत संविधान से अगर भारत भारत में जो संविधान आया है उससे आपको कुछ फ़ायदा हुआ है नहीं हुआ है?
फायदा तो बाबा साहेब आम्बेडकर ने और हमारे महात्मा फुले जी ने कर दिया है, लेकिन अभी जो लेडीज रिजर्वेशन जो ज़्यादा बढ़ जाने के वजह से आदमियों की जो बेरोजगारी है वो बढ़ गई है। आप लेडीजों के पीछे घूमना पड़ता है अपन को।
अ, जो रिजर्वेशन की आपने बात कही, तो रिजर्वेशन कौन लोगों को मिल रहा है, किसको रिजर्वेशन नहीं मिल रहा है?
अब उतनी तो मैं पेपर नहीं पढ़ रहा हूँ, कभी कभार हमको वक्त ही नहीं मिलता सर कि कोई चैन से बैठ जाए, कोई चैन से अपन को सीरियल देख ले।
मुझे बताइए कि ये महंगाई से कितनी समस्या हो रही है ज़िंदगी जीने के लिए?
ये महंगाई जीने से लेके तो अमीर लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ये मीडियम लोगों को और गरीब लोगों को फर्क पड़ रहा है।
किसको फ़र्क पड़ रहा है?
जो मीडियम लोग हैं और जो हमारे जैसी वर्कर है उनको फर्क पड़ रहा है। जो सर्विस वाले हैं, गवर्नमेंट सर्विस वाले जो है,
अच्छा, एक चीज़ एक चीज़ बताइए कि मोदी जी तो बोल रहे हैं हमने राशन फ्री कर दिया, सब अनाज फ्री कर दिया, तो क्या?
राशन इधर सुनो, मोदी जी मेरे फेम है, लेकिन मैं उनको भी वहाँ तक सूचना पहुँचा सकता हूँ। राशन देने से मैं भी अगर बोल दूँ कि आपको दस चाय दे दूँ, इसके पीछे उसके पीछे कितना खर्चा है, उसने राशन दे दिया, लॉकडाउन से दे दिया, ठीक है, फिर कैसे खाएंगे वो? बड़े बड़े लोग और डाइनिंग टेबल पे बैठ के खाते हैं, हम यहाँ फुटपाथ पे खाते हैं।
ये ऐसा फ़र्क क्यों क्यों इतना फ़र्क कितना इतना बड़ा फ़र्क क्यों है इस देश के अंदर?
तो इस देश के अंदर वो वैसा ही है। अगर छुरी से तुम टमाटर काटोगे ना, टमाटर ही कटने वाला है, छुरी नहीं कटने वाली है।
इसमें कौन पिस रहा है?
इसमें नेता लोग पीस रहे नहीं, इसमें पीस रहे हम लोग, हम गरीब लोग, हम गरीब लोग पीस रहे।
और और
वो सफ़ेद कुर्ता और सफ़ेद कपड़े पहन के आज़ादी का देश में मना रहे और हम मंडी में चाय बिक रहे।
ये ये दो तस्वीर आपने बात कर दी भारत की।
भारत मेरा देश है, फिर भी उसका सोना गहन है।
क्या बात। तो आपने देखा कि लगातार इस देश के अंदर में जो महंगाई बनी हुई है इसके चलते और कुछ भी बोलना चाहते हैं बताइए।
हम भी ऐसा ताजमहल बना सकते हैं। शाहजहां ने हम दीवानों को यूं ललकारा है, हम भी वैसा ताजमहल बना सकते हैं, लेकिन वैसी मुमताज कहाँ है हमारे पास? वो मुमताज जी के सब्जी भाजी का बिकने नहीं आती। देखो हमारी माता राम आई है, वो हमारी बहन आई है, वो काकी है, वो है, वो है।
तो आपने देखा कि अभी और भी हम काफ़ी सारे ल, और काफ़ी सारे लोगों से हम बातचीत करेंगे जो पूरे इस मार्केट वाले परिसर में है, गोंदिया में हम लगातार घूम रहे हैं। आप थोड़ा सा ये नज़ारा देखिए, सुबह का नज़ारा है, किस प्रकार ये मार्केट लगता है और दिखाएंगे कि आज के इस आज़ादी के पर्व को लेकर जो ये तमाम लोग हैं किस प्रकार अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। और एक भारत की जो दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि एक एक तौर पर हमको दिखता है कि दिल्ली के राजघाट पर कर्तव्य पथ पर एक पूरे परेड चल रही है और दूसरी तरफ जो एक बहुजन समाज जो खास तौर पर है किस प्रकार अपनी हर दिन की ज़िंदगी जीने के लिए कश्मकश में लगाया हुआ है, जद्दोजहद में लगा हुआ है। लगी हुई एक साथी भी हमारे पास में है। क्या नाम लिखते दोस्त, क्या नाम है आपका?
उसका नाम मनीष जांगड़े
नाम बताओ ना। कहाँ से हो?
यादव चौक।
मुझे बताइए कब से दुकान है आपकी, कितना उम्र है आपकी, पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं,
मैं दसवीं पढ़ा हूँ।
कितने लोग हैं घर में?
घर पे हम आए तीन लोग।
आप कमाने वाले अकेले हो?
नहीं मेरे पिताजी भी कमाते हैं।
मुझे बताओ आज का कौन सा दिन है, क्या तारीख है आज की?
आज की छब्बीस जनवरी।
क्या पता है 26 जनवरी के बारे में? किसने लिखा भारत का संविधान?
पता मेरे को नहीं जी।
भारत का संविधान किसने?
नहीं पता। हाँ।
दसवीं तक के पहुंच गए दोस्त, भारत का संविधान किसने लिखा नहीं पता। क्यों नहीं पता? कभी स्कूल में बताया नहीं?
नहीं।
तो देखिए भारत का संविधान किसने नहीं लिखा हमारे दोस्त को नहीं पता, लेकिन आज का युवा ये जानना जरूरी हो चुका है कि आज हमारे देश के अंदर में जो हम देख रहे हैं तमाम तरीके के जो हक अधिकार मिले हैं वो किस बदौलत मिले, किन्होंने वो हक अधिकार दिए हैं। आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं, डॉक्टर अंबेडकर, बाबा साहब अंबेडकर ने इस देश का संविधान लिखा है। ठीक है, अब पता हुआ?
हाँ ठीक है ना जी।
तो मेरे को बता कितना रोज कमाई हो जाता है यार यहाँ पर बैठ?
मेरा दुकान नहीं जी मैं रोजी से हूँ।
कितनी रोजी है फिर आप?
मेरा ढाई सौ।
मार्केट मार्केट परिसर के एकदम बीच में हम लोग आ चुके हैं और लगातार जो लोगों से बातचीत कर रहे हैं, पूछेंगे आज की तारीख क्या है, किस प्रकार आप देखते हैं आज के संविधान जो लागू हुआ और गणतंत्र दिवस पूरा भारत मना रहा है, क्या बताएंगे आज के दिन?
आज का दिन जो है ये 6400 जाति की आज़ादी का दिन है।
अच्छा।
यानी आज के दिन बाबा साहब आम्बेडकर ने हमको आज़ाद किया है। हम यानी जानवरों से गए बीते बीते आज हम इंसान की ज़िंदगी जो जी रहे हैं ये परम पूज्य बाबा साहब की देन है। और ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले, जितने भी महापुरुष है जिनकी विचारधारा से अपना देश चल रहा है, ये विचारधाराओं की देश नहीं है। आज की आज़ादी यानी जो आज़ादी इंसानों को इंसानों की ज़िंदगी जीने की आज़ादी मिली है, बाबा साहब की पुण्याई से मिली है। यानी छः हज़ार चार सौ जाति की जितनी भी महिलाएं हैं वो आज़ादी मिली है बाबा साहब की वजह से। यानी मंदिर मस्जिद जाने से अच्छा है कि आज के दिन संविधान का पूरा पूरा लाभ लो और पूरी संविधान की किताबें पढ़ना चाहिए। जैसे बाइबल रखते हैं, कुरान रखते हैं, रामायण रखते हैं, यीशु मसीह का जो भी अपना धर्म रखती धर्म किताब रखते हैं, वैसा संविधान की किताब रखना चाहिए। हर जाति के व्यक्ति ने जैसा बच्चा पैदा होता है तो जैसे बच्चे पैदा होते हैं तो उसको पढ़ाते ना कि अल्लाह अकबर, रामायण पढ़ाते हैं, यीशु मसीह में जाने बताते हैं, तो संविधान की किताब पढ़ा बताना चाहिए कि बेटा ये संविधान की किताब से तेरा आगे भविष्य रहेगा, ये भविष्य का उज्जवल भविष्य रहेगा।
अच्छा, ये देख, ये जो घर घर तिरंगे वाली बात हुई थी,
ये घर घर तिरंगे वाली बात जो है, ये मोदी घर घर तिरंगे के जगह आज के दिन घर घर संविधान क्यों नहीं पहुंचाता?
क्या क्या कारण है, क्यों नहीं पहुंचा रहा?
क्यों पहुंचाएगा? अगर घर घर तिरंगा, घर घर संविधान पहुंचाएगा तो हिंदू मुस्लिम के झगड़े खत्म हो जाएंगे, इनकी रोटियां सेकना बंद हो जाएंगी।
किसको फायदा होगा इससे? किसको फायदा होगा इससे?
किसको फायदा होगा? जो नेतागिरी कर रहे हैं पंद्रह परसेंट लोग, जो पंद्रह परसेंट लोग नेतागिरी कर रहे हैं और अपने लोग और अपने लोग गुलामी कर रहे हैं। राम मंदिर का झगड़ा हो या मस्जिद का झगड़ा हो, इसमें कोई भी ऊंचे जाति का बच्चा जाता नहीं। ओबीसी का बच्चा लाते खाने जाता है, इनके बच्चे पढ़ने जाते हैं विदेशों में, हमारे बच्चे लाते खाने के लिए मंदिर मस्जिद के झगड़े में जाते हैं। यह हमारे देश का सत्यानाश करने वाला यह है। आज के दिन अगर मोदी सही में देशभक्त है तो घर घर संविधान की किताब पहुंचाना चाहिए। 240 की किताब है, लेना चाहिए हिंदी में, मराठी में, इंग्लिश में, हर समाज के व्यक्ति ने लेना चाहिए। जब हमारा देश सुधरेगा। हमारा देश झगड़ों में उलझा हुआ है, झगड़े में इनके बच्चे नहीं जाते, झगड़े में हमारे गरीब के बच्चे जाते, जो पढ़ने वाले बच्चे रहते वो झगड़े में चले जाते और देश का सत्यानाश होता है। इनके बच्चे क्यों नहीं जाते?
अच्छा, ये गाना बड़ा प्रचलित है और हाँ, हर 26 जनवरी और 15 अगस्त को बजाया जाता है। गाने का नाम है जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा। सोने की चिड़िया थी एक समय में, भारत सोने की चिड़िया थी। क्या लगता है अभी आप भारत को सोने की चिड़िया देखते?
अपना भारत देश अभी भी सोने की चिड़िया है और रहेगा। हमारे देश में जिस तरीके से लोग जिस तरीके से हमारे बच्चे, हमारे बच्चे स्कूल जाना, जिस दिन जाना सीख जाएंगे, मंदिर मस्जिद जाने के पहले बच्चे को स्कूल भेजना चाहिए और शाम को मंदिर भेजना चाहिए। उस दिन हमारा देश ऑटोमेटिक सुधर जाएगा। हमारा देश सुधरना, सुधरा हुआ सोने की चिड़िया है। चंद बेवकूफ़ लोगों के वजह से देश का सत्यानाश हो रहा है। अगर इतना ही है, तेलियों को दाढ़ बोला जाता है, तेलियों को बोलते हैं कि तेली का मुंह दिखा दस दो गज दूर, अब बिल्ली का तो मुंह नहीं, तेली का, तेली का ये बिल्ली का मुंह दिखा, बिल्ली ने रास्ता काटी तो दो गज दूर, और तेली का मुंह देखो तो बीस गज दूर। अबे तो उनको बॉर्डर पे रख दो ना, इतनी सैनिक रखते काय को, साले जैसे देखेंगे वैसा ही देश ये हो जाएगा। ये हमारे बच्चों को मंदिर मस्जिद के लखड़े में रखते हैं और इसीलिए हमारा देश ऐसा है। आज के दिन अगर सही में मोदी देशभक्त है तो घर घर संविधान भेजना चाहिए, हर घर के में संविधान पढ़ना चाहिए, हर बच्चा संविधान पढ़ना चाहिए। यही है। अरे जितना बोलूँगा उतना टेंशन बढ़ता है, ये ज़्यादा माइक मत पकड़ो यार।
हाँ, चलो ठीक है। तो जय तो यहाँ पर आपने देखा कि संविधान कितना आवश्यक इस देश के अंदर में है।
जय भीम।
तमाम तरीके जो सांप्रदायिक माहौल लगातार देश के अंदर बनाया जा रहा है और इसको नेस्तनाबूद करने के लिए, ख़त्म करने के लिए एकमात्र विकल्प है भारत के संविधान के अंदर में समता, स्वतंत्रता, बंधुत्व और न्याय हमको नजर आता है। और ये जब प्रस्थापित हो जाएगा तब जाके हम कहेंगे कि हमारा एक भारत गणतांत्रिक भारत है, हमारा भारत एक सही मायने में लोकतंत्र वाला भारत है। जो है 26 जनवरी क्या काम करते और यहाँ पर अ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम यादव है और सब्जी मार्केट में मेरी कम से कम 25 साल से दुकान है।
किस चीज़ की दुकान है आप?
ये सब्जी की दुकान है मेरी, ये देखो ये लाइन से लगी हुई है।
ये सामने में जो है,
हाँ, ये मेरी दुकान है, 25 साल से लगी हुई है।
कितना आपको खरीदी हो जाता है, कितना क्या चीज़ है दिन का?
पहले कम से कम पाँच सात हज़ार का हो जाता था, अभी दो हज़ार ढाई हज़ार।
ये क्यों क्यों बदलाव आया? ये पाँच सात हज़ार से दो हज़ार पे क्यों आया?
यही समस्या के कारण। और मेरी समस्या कुछ दूसरी ही है, क्योंकि मैं बता रहा हूँ, मैं ये स्वतंत्र देश का मैं स्वतंत्र आदमी हूँ और हमारे को इस बात की किसी बात की स्वतंत्रता नहीं है। किस बात की? सरकारी दवाखाना जाओ तो वहाँ पैसे ही लगते हैं, लाइट के लिए जाओ तो वहाँ पैसे लगते हैं और नल के लिए जाओ तो पैसे दे, तो काहे की घंटे की स्वतंत्रता है। 25-26 राज्यों में नरेंद्र मोदी की सरकार है, है? उसने क्या सोच लिया महाराष्ट्र के अंदर के लिए? कुछ भी नहीं। राष्ट्रीय पर्यावरण के लिए 155 करोड़ रुपए फुकट में दान में डाल दिया। किस बात के डाला? कहा गरीब से निकालेगा, हम रोड छाप आदमी से निकालेगा। पैसे वालों उनका पैसा भर रहा है। 155 करोड़ रुपए का अगर गरीबों के लिए महाराष्ट्र के अंदर के लिए अगर नरेंद्र मोदी अगर एक काम खोल देता तो मैं बोलता उसको सर के प्रणाम करता। पर 125 करोड़, 155 करोड़, 125 नहीं 155 करोड़ रुपए उसने नागपुर से नांदेड़ रोड लेते हुए सिर्फ पर्यावरण के लिए दिया। तो क्या करेंगे? पर्यावरण क्या है?
पर्यावरण जरूरी नहीं है आपके हिसाब से?
जरूरी है ना, जरूरी जहाँ जरूरी है वहाँ सही है। ये अदर स्टेट में ये क्या काय का पर्यावरण है? ये इसके लिए 155 करोड़ कहाँ से जाए?
अरे मोदी जी तो अच्छा काम कर रहे हैं यार कैसे?
काय का अच्छा काम कर रहे हैं यार? अगर अच्छा काम करते तो उसके लिए बोलते, उसके भी गुण गाते। हमने एक समय में उसके भी गुण गाए नरेंद्र मोदी के।
तो नोटबंदी कर दिया सब कुछ सस्ता कर दिया रोजगार दे दिया।
पूरा घाटा हो गया या साली चौपट हो गई। चार साल में मैंने चालीस से पचास हजार रुपए घाटा खा गया केवल लॉकडाउन के अंदर में। फोकट का लॉकडाउन लगाया, बेमतलब में लॉकडाउन लगाया उसने। क्या जरूरी था लॉकडाउन लगाने का? हाँ? एक चालीस हजार करोड़ यहाँ की जनता
वो तो दो करोड़ रोजगार भी दे दिया बता रहा है।
कहाँ दिया है? किसका रोजगार दिया है? यहाँ है क्या कोई एक आध रोजगार वाला? इतने में बताओ भरा। ये पूरे हाल मजूरी वाले हैं।
कितने अकाउंट में आए? पंद्रह लाख आए?
काय
पंद्रह लाख आए अकाउंट में?
पंजी पैसा नहीं आया, पंद्रह लाख की बात कर रहा है और वो बड़े बड़े ऐसा पोस्टर दिला रहा है बैनरों में, पर कुछ भी पैसा नहीं आया। अगर कोई बोल दिया, अगर यहाँ हमारे इसमें अगर किसी को पैसा आया हो,
अरे उज्ज्वला योजना से गैस मिल गई और क्या समस्या है?
फोकट में गैस मिली, डबल पैसे ले रहा है नरेंद्र मोदी, उनको गैस नहीं मिल रही है। बोलने की बात है। गैस के वो उसने तो दे तो दिया, बढ़िया उज्ज्वल, घर घर उज्ज्वल। अब वो लेने के लिए हंडा जा रहे हैं तो उनको हंडा वगैरह कुछ नहीं मिल रहा है, और मिल रहा भी है तो उसको डबल रेट में हंडा मिल रहा है। हमको ग्यारह सौ अस्सी में मिलता है तो उनको सोलह सौ रुपये में हंडा मिलता है। फिर किस बात का तुमने सब्सिडी दे दी?
पेट्रोल भी सस्ता कर दिया है।
एक सौ बीस रुपये पेट्रोल कर दिया, चालीस रुपये भराया अपने समय में मैंने, गाड़ी छोड़ दिया, गाड़ी जला दिया मैंने, चालीस रुपये जला ही दिया।
गाड़ी जला दी।
चालीस रुपये पेट्रोल भरा मैंने कांग्रेस के राज में, पचपन रुपये तक के भरा। या तो सीधा एक ही साल में, दो साल में साला एक सौ दस रुपये। कहाँ का कानून है, है? उसके आग में ही स्वतंत्र है, वो विदेश में बैठा रहता है और यहाँ वो टीवी के ऊपर में जैसा झांकते रहता है। हमारे देश का प्रधानमंत्री उसको अच्छे काम करने को होना, अच्छे से रहने को होना, बस वो तो हवे में घूम रहा है भैया। अभी एक दो करोड़ रुपए का कुर्ता और उसका पैजामा। यहाँ गरीबों के हाल देख बोलना उसको क्या है। सब्जी वाले कभी कभी शाम के समय में सौ और दो सौ रुपए के लिए वंचित रहते। नरेंद्र मोदी को यहाँ से अगर सुन रहा ना, उसको बताना कि लॉकडाउन के अंदर में मैंने कम से कम पचास से साठ हजार रुपए अपने सब्जी में घाटा खा गया, फेंक दी सब्जी। ये अचानक यानी लॉकडाउन लगा लेगा।
मेरे को बता यहाँ पर आप जो दुकान लगा इतने सालों से शासन प्रशासन से परेशानियां होती है आपको दुकान लग
होती ना परेशानी है, पूरी परेशानी है। शासन और प्रशासन से पूरी परेशानी है, ये नगर परिषद से पूरी परेशानी है। पच्चीस साल से बैठा हूँ, मेरे लिए नगर परिषद ने क्या किया? साठ रुपए टैक्स देता हूँ आज भी, सुबह से शाम तक के का साठ रुपए टैक्स हर दिन, हर दिन।
हर दिन टैक्स देते।
चिट्ठी बता दूँ, साठ रुपए टैक्स की मेरी अभी एक तो चिट्ठी देख लो मेरी, रुपए की चिट्ठी है ये मेरी बड़े मार्केट की, ये छोटे मार्केट की दस रुपए की, डेली साठ रुपए देता हूँ सरकार को मैं।
तो मेरे ऊपर में क्या खर्चा कर ली सरकार ने?
अच्छा मेरे को बताइए दो लाख करोड़ रुपए का कर्जा जो है अपने दोस्त अडानी का माफ कर दिया है क्या बोलेंगे?
अरे तो वो बड़े लोगों को ही देखेगा ना, निरूपण अदानी है, वो निरूपण मोदी है, कई कई लोग है ये बड़े बड़े लोग, सब विदेश में जाके बढ़िया मस्त ये सो आराम से रह रहे हैं। इंडिया का पूरा दिख रहा है उनको पिक्चर, ये यहाँ इतनी पब्लिक है ना, वो विदेश में भी बैठा हुआ तो उसको दिख रहा है, क्योंकि उन लोग ने पैसे लेके उसके पैसे खाए। और ये मोदी जी ने क्या किया, इन बड़े बड़े लोगों को कर्जा दिया, यहाँ एक हाथ गरीबों को कर्जा दिया होगा तो बोल दे भरा है यहाँ इतने क्या किसी को पचास हजार मिला, किसी को एक आध लाख रुपए कर्जा मिला। बात तो इतनी बड़ी बड़ी करता है क्या, प्रधानमंत्री नरेंद्र योजना की तरफ से एक लाख रुपए सबको किराया। ये गंदगी गंदगी का साम्राज्य है यार। हम स्वतंत्र देश के आदमी नहीं है, स्वतंत्र देश में हम फंसे हुए आदमी है। वो मास्टरमाइंड टेक्नोलॉजी बिल्कुल वो विदेश से लाता है और वही लगाता है यहाँ पर। सेस हो गया, कर हो गया, ये ये किस बात का कर यार? है सब्जी में, ये सब्जी भाजी में हमारे को टैक्स लगता है, कर लगता है, तीन रुपए लाने का भाड़ा लगता है, वहाँ से निकलने का लगता
तो आप तो अगर टैक्स देना तो देशभक्ति है।
है। अरे हाँ तो देंगे ना, उसमें भी देंगे, टैक्स भी देंगे, पर ईमानदारी का टैक्स देंगे ना। दो रुपए लगे दो रुपए टैक्स देंगे, तुम्हारा दस रुपए लगता है, मनोफली चल रही है, कुछ भी कर लोगे, कुछ भी सोच लोगे और कुछ भी, यानी तुम कुछ भी कर लो बिल्कुल, यानी हमने ये मंजा घस दिए तो बिल्कुल सही है, क्योंकि तुम सत्ता पे बैठे हो, हम क्या है
कौन पहुंचा है सत्ता पे?
सत्ता पे है ना पूरे देश।
किसने किसने वोट दिया?
किसने हमने दिए ना वोट और किसने दिए? तो लाचार होके बीजेपी बहुत अच्छी है, गरीब लोगों की मदद करेंगी, गरीब लोगों को थोड़ा सा उठाएंगी, उसको थोड़ा सा रास्ता दिखाएंगी, ऐसा कुछ नहीं है उनके पास में, ऐसा कुछ भी नहीं है। उन लोग बिल-
किसका किसका फायदा करना चाहते? गरीबों का नहीं चाहते?
नहीं, गरीबों का नहीं है। गरीबों का फायदा होता तो ये यहाँ ऐसा भिखमंगे सामान खड़े नहीं रहते। एक रुपए के लिए सुबह से शाम तक के बैठता हूँ, पाँच सौ रुपये नहीं कमाता मैं। पच्चीस साल से बैठ रहा हूँ मैं, पच्चीस नहीं तीस साल हो गए होंगे मेरे को बैठे बैठे। देख लो उसका जैसी है वैसी मंजर।
कमाने वाले घर में कौन आप ही है?
सिर्फ मैं हूँ बड़ा, मेरे मैं- पाँच जन है, मैं हूँ, मेरे दो बच्चे हैं, मेरी बीबी है, मेरी माँ है।
कितने लोग हैं घर में? कितने लोग? क्या मानना है इस पूरी बातचीत को लेकर और क्या आप सोच रखते हैं कि इस प्रकार की तमाम समस्या है, इन समस्याओं का आखिर निवारण कब होगा, या होगा या नहीं होगा, या बहुजन समाज इसी प्रकार तमाम समस्याओं से लगातार घिरा हुआ रहेगा? आपकी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। गणतंत्र दिवस को लेकर क्या मानना रखते हैं वो भी आपकी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे the think के साथ, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।